मिशन 2024 की तैयारियों में तमाम राजनीतिक दल जुट चुकी है, लेकिन Jharkhand के संथाल के क्षेत्र में एक सियासी कहे करवट ले रही है, सियासत जो है वहाँ एक करवट ले रही है। इसलिए हम कह रहे हैं कि दावे दोनों तरफ से किए जा रहे हैं कि संथाल पर हमारी पकड़ मजबूत हुई है, चाहे वो सत्ताधारी दल JMM हो या फिर विपक्ष की पार्टी BJP हो। लेकिन एक बड़ा चेहरा जो संथाल के हैं hemlal murmu जी, वो अब BJP छोड़कर JMM में शामिल हो रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, काफ़ी वरिष्ठ नेता हैं, दो बार इनको मंत्री बनने का भी मौका मिला और लंबा राजनीतिक अनुभव भी रहा है। JMM में काफ़ी सक्रिय थे, लेकिन फिर बीच में BJP का दामन थामे, अब BJP छोड़कर फिर से JMM में वापस लौट रहे हैं। इनसे ही जानते हैं आखिर क्या ऐसी नौबत हुई कि JMM छोड़ करके BJP में जाना पड़ा और अब फिर एक बार JMM में वापस आ रहे हैं। आखिर क्या हुआ hemlal जी, BJP में गए JMM छोड़कर, अब फिर से एक बार घर वापसी हो रही है?
राजनीति में सब होता है और संसदीय राजनीति में ये सब तो देखा जाता है कि बड़े-बड़े लोग अपने विचारधारा के अनुरूप परिवर्तन लाते हैं, फिर परिवर्तन होता है। तो उस समय हम सोचा था कि चलिए हम राष्ट्रीय पार्टी में जा रहे हैं, लेकिन राष्ट्रीय पार्टी में जाने के बाद भी हमको नहीं लगा कि उस क्षेत्र का हम लोगों के साथ या लोगों के लिए हम कुछ पर कर पाएंगे, और हमको लगा कि हम हमारे लिए सही जगह वही था।
मतलब JMM. कितने साल लगभग रहे BJP में बीच के दौर में?
हम्म, अभी नौवां साल तो गुजर रहा है।
नौ साल। क्या कुछ ऐसा हुआ कि लगा कि नहीं फिर से वापस आया जाए? BJP में क्या कामकाज से संतुष्ट नहीं थे, क्या हुआ ऐसा?
देखिए, हम आपको तो बताया ना कि भाई विचारधारा कभी-कभी लोगों के साथ, सिद्धांतों के साथ टकरावट होती है और उसी टकराव का नतीजा है कि लगा कि उस विचारधारा में हम नहीं रह सकेंगे।
तो कौन सी ऐसी विचारधारा है जो सबसे ज़्यादा आपको ऐसा लगा कि यहाँ हम सूट नहीं करेंगे या मेरे लिए हितकर नहीं है?
देखिए जी, सबसे बड़ी बात है ना कि आप लोग मीडिया वाले तो खैर ऐसा खोदना चाहते हैं। सबसे बड़ी बात है कि हम लोग बहुत ग्रास रूट से आए हुए आदमी हैं। हम लोग हवा हवाई की राजनीति नहीं की है आज तक। जिस क्षेत्र में हम राजनीति करते हैं बहुत ही पिछड़ा क्षेत्र है। वहाँ के लोगों तक कैसे सरकारी योजनाओं का लाभ या लोगों को जागरूक करके उनके दिशा दशा में सुधार लाना, इन तमाम चीज़ों के लिए ही समझ के साथ हम JMM की राजनीति चुने थे। हमको लगा राष्ट्रीय पार्टी है, सबसे दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है, तो हमको लगा कि वहाँ भी सब सोच होता होगा कि सबसे पिछड़े दबे कुचले सबसे पिछले कतार में खड़े हुए लोगों के लिए भी वहाँ पर कुछ होगा उस ढंग का विचारधारा, लेकिन वैसा नहीं बुझाया हमको। चूँकि वहाँ तक पहुँचने के लिए जो सांगठनिक ताना बाना है उसमें कमी है।
आपने गुरुजी के कार्यकाल को भी देखा, अब वर्तमान में हेमंत सोरेन के कार्यकाल को भी देखा, क्या लगता है कि जो हाल के दिनों में Jharkhand में राजनीतिक परिदृश्य बने या फिर जो हेमंत सोरेन ने काम किया है, उनके नेतृत्व ने आपको प्रभावित किया?
काम तो अच्छा कर रहे हैं हेमंत जी, काम अच्छा कर रहे हैं और उससे भी प्रभावित जरूर हुए हैं हम। और हमको लगता है कि आगे आगे भी अच्छा काम करेंगे।
लेकिन एक चीज़ आम तौर पे देखा जाता है कि चुनाव आने के टाइम लोग इधर से उधर पार्टी में जाते हैं, लेकिन अभी तो चुनाव में काफ़ी वक्त है, तो hemlal जी JMM को मजबूत करेंगे संथाल में? और
इसी सोच के साथ तो हम आ ही रहे हैं, यही उद्देश्य है।
BJP को कितना बड़ा नुकसान है hemlal जी के छोड़ने?
ये हम कैसे आकलन कर सकेंगे यार, ये तो BJP आकलन करेगी ना।
हाँ, लेकिन शुभकामनाएं दिया है, कहा कि दीपक प्रकाश ने कल कहा कि hemlal जी को जहां भी जाए उज्जवल भविष्य की कामना करते हैं।
हाँ, बढ़िया बात है, अच्छी बात है, उसको भी हम अपने तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहेंगे।
लेकिन पूर्व की सरकार, आप जब नौ साल लगभग BJP में रहे तो रघुवर दास का फोकस सबसे ज़्यादा संथाल पे था। बार बार कहते थे कि हम संथाल को ऐसे करेंगे ऐसे करेंगे, कई सौ बार का दौरा का भी उन्होंने ब्यौरा दिया कि हम सौ से अधिक बार संथाल गए। क्या बदलाव देख रहे हैं आप?
बदलाव तो रिजल्ट से पता चलता ना।
नहीं, रिजल्ट के बाद अगर आप BJP से जुड़े हुए थे तो कुछ बदलाव हुआ था?
वही तो हम कह रहे हैं भाई, राजनीति आखिर इतना सैकड़ों बार गया तो उसी उद्देश्य से गया ना कि हमको यहाँ पर सीट मिलेगा। राजनेताओं का क्या मतलब है?
हम्म।
तो रिजल्ट बता दिया।
मतलब जीरो रहा।
हाँ, मैंने उस हिसाब से नहीं हुआ उपलब्धि या प्रोग्रेस कहाँ हुआ।
अब आपको क्या उम्मीद है, जो सरकार के कार्यकाल बचे हैं लगभग डेढ़ साल, साढ़े तीन साल हो गए, लेकिन कई वादे हैं जो अभी भी पूरे नहीं हुए हैं, जिसको लेकर के BJP अब घेरने जा रही है वर्तमान सरकार को, चाहे वो नियोजन हो या फिर कई वादे हैं कृषि लोन जो थे दो लाख तक, वो सब, तो अब लग रहा है कि डेढ़ साल में वो पूरे हो जाएंगे।
ये प्रश्न तो आप सरकार से पूछिए, अच्छा रहेगा।
तो hemlal जी JMM से काफ़ी प्रभावित हैं। इनका साफ तौर पर कहना है कि जो उनके क्षेत्र हैं और जो वहाँ की जनता के हितों के लिए काम है वो इसी पार्टी में रहकर हो सकता है और इसीलिए वो JMM को फिर से चुन रहे हैं। बीच में राष्ट्रीय पार्टी में जाकर वो और भी अच्छा काम करना चाह रहे थे, लेकिन ऐसा मौका नहीं मिला, इसलिए वो अब फिर से JMM का दामन थाम रहे हैं। अपने सहयोगी सम्राट के साथ मदन सिंह, न्यूज़ बाइस्कोप, रांची।
चार धामों में से एक रामेश्वर धाम सहित तिरुपति बालाजी, कन्याकुमारी, मदुरई, मां मीनाक्षी देवी और श्री मल्लिकार्जुन ज्योतिर्लिंग का Jharkhand में सबसे कम दर पर सब परिवार दर्शन लाभ का अनुपम अवसर। संपर्क करें मां कामाख्या धार्मिक रेल यात्रा, केसरी नर्सिंग होम, पहला तल्ला, पिस्का मोड़, रांची।
Welcome to चाचा मामा दंगल। हास्य अदाकार संजय मिश्रा से गुजारिश है कि वह अखाड़े में कूदें और फुलटुस को ट्रॉफी से नवाजें।
लगता है समाधि ले लिए।
अरे बुला रहे हैं, अरे बोल रहे हैं कि उठा लो।
टॉप टेक सीमेंट, जो जोड़े तो छोड़े नहीं, मजबूती ही हमारी पहचान।